हेलो फ्रेंग्स, वेलकम बैक टू माई चैनल, आज का टापिक है हिंदी सुविचार, प्लीज लाइक, शेर, कॉमेंट और सब्सक्राइब माई चैनल ता ये देखते हैं, महनत इतनी खामोशी से करो कि काम्याभी शोर मचा दे, जो जुक सकता है, वो सारी दुनिया को जुका सकता है, अपने उद्देश्य में इमानदारी से लगे रहना ही सफलता का रहस्य है, किसी के पैरों में गिर कर काम्याभी पाने के बदले, अपने पैरों पर चल कर कुछ बदने की ठान लो, दिल से दूसरों की सेवा करो, तो दुआओं का दर्वाजा खुल जाएगा, किसी की भूल पर नारास होने से पहले अपनी दस भूल भी गिल लो, अगर आप जीत गए तो खुश हो जाओगे, और अगर हार गए तो समझदार, कर्म करते रहना चाहिए, फल अविश्य मिलता है, जिन्हें सपने देखना अच्छा लगता है, उन्हें रात छोटी लगती है, जिन्हें सपने पूरे गरना अच्छा लगता है, उन्हें दिन छोड़ा लगता है, अगर बदलना है तो खुद को बदलो दुनिया तो अपने आप ही बदल जाएगी समय का उप्योग करो क्योंकि समय किसी के लिए नहीं रुपता जो काम सच्ची लगन से किया जाए उस काम में सफलता जरूर मिलती है समय दिखाई नहीं देता लेकिन बहुत कुछ दिखा जाता है वक्त अच्छा जरूर आता है मगर वक्त पर ही आता है हर किसी से नम्रता से बात करो क्योंकि मीठा बोलने वाला कभी नहीं हाडता लोग क्या कहेंगे ये सोचकर जीवन जीते हैं भगवान क्या कहेंगे कभी इसका विचार किया जो अपनी कदमों की काबलियत पर विश्वाश रखते हैं वो ही मन्जिल पर पहुचते हैं सफलता का कोई मंद्र नहीं यह तो परिश्व का फल है जीवन में पश्टावा करना छोड़ो कुछ ऐसा करो कि तुम्हें छोड़ने वाला पश्टा है चीजों की कीमत मिलने से पहले होती है और इनसानों की कीमत खोने के बाद मनुश्य के विचार ही मनुश्य को सुखी या दुखी बनाते हैं मनुश्य कितना भी गोरा क्यों न हो उसकी परच्छाई हमेशा काली होती है तब तक कमाव जब तक महंगी चीज सस्ती न लगने लगे चाहे वो सम्मान हो किसी अच्छे काम की शुरुवात के लिए कोई भी वक्त बुरा नहीं होता अच्छे व्यवार का आर्थिक मूल्य भले ही न हो लेकिन अच्छा व्यवार करोडों दिलों को जीतने की ताकत रखता है थैंक्स पर वॉचिंग